नमस्कार। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की प्रस्तुति हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश हैं आज के समाचार। आज शिमला से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने मंडी जिला के सराज विधानसभा क्षेत्र में एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की विकासात्मक परियोजनाओं के लोकार्पण किए और आधारशिलाएँ रखी। मुख्यमंत्री ने थुनाग क्षेत्र में हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत बोर्ड लिमिटेड के पचानवे लाख रुपए की लागत वाले टाइप टू क्वार्टर्स के दो मंजिला भवन की आधारशिला रखी। उन्होंने एक करोड़ बारह लाख रुपए की लागत से निर्मित होने वाले तैंतीस बटा बाईस केवी विद्युत सबस्टेशन के संवर्धन, तीन करोड़ अठारह लाख रुपए की लागत वाले सिल्क सीड उत्पादन केंद्र भवन, पाँच करोड़ पचास लाख रुपए की लागत वाली थुनाग और आसपास के क्षेत्रों के लिए मल निकासी योजना की आधारशिला रखी। मुख्यमंत्री ने चार करोड़ चौबीस लाख रुपए की लागत से राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बगस्याड़ के स्कूल भवन और राजकीय महाविद्यालय लंबाथाच में आठ करोड़ पैंतीस लाख रुपए की लागत वाली विज्ञान प्रयोगशाला एवं बहुउद्देशीय भवन की आधारशिला रखी। श्री जयराम ठाकुर ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत छह करोड़ तैंतीस लाख रुपए की लागत से थुनाग लंबा सफर सड़क, नाबार्ड के तहत छह करोड़ अट्ठावन लाख रुपए की लागत से रायलचिंडी कर्शवाली सड़क और दस करोड़ बासठ लाख रुपए की लागत से बगस्याड़ रईधार कथियाली धनवार शिकारी माता सड़क के कार्य की आधारशिला भी रखी। श्री जयराम ठाकुर ने जंजैहली क्षेत्र के लिए अट्ठावन करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली 11 विकासात्मक परियोजनाओं की आधारशिला भी रखी। उन्होंने ग्राम पंचायत धीम कटारू में क्योलीनाल पर एक करोड़ इकतालीस लाख रुपए की लागत से उन्नीस दशमलव सात पाँच मीटर लंबे सिंगल लेन पुल, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 22 करोड़ तिरसठ लाख रुपए की लागत से जंजैहली मगरूगड़ा बिल्लागाड़ छतरी सड़क के सुधार और स्तरोन्नयन कार्य की आधारशिला रखी। उन्होंने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 13 करोड़ 78 लाख रुपए की लागत से जंजैहली रायगढ़ शिकारी माता सड़क के सुधार व स्तरोन्नयन, जंजैहली व आसपास के क्षेत्र में 6 करोड़ 80 लाख रुपए की लागत से मल निकासी योजना की भी आधारशिला रखी। मुख्यमंत्री ने 10 करोड़ 22 लाख रुपए की लागत से जंजैहली में संयुक्त कार्यालय भवन के निर्माण कार्य की आधारशिला रखी। मुख्यमंत्री ने छतरी में 46 करोड़ रुपए की लागत से नौ विकासात्मक परियोजनाओं की आधारशिला रखी। उन्होंने तीन करोड़ सत्रह लाख रुपए की लागत से राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला ब्रयोगी व तीन करोड़ छियालीस लाख रुपए की लागत से राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला मेहड़ी धार के भवन निर्माण तथा चार करोड़ पंद्रह लाख रुपए की लागत से उप तहसील कार्यालय भवन की आधारशिला रखी।
मुख्यमंत्री ने 14 करोड़ उनसठ लाख रुपए की लागत से आईटीआई भवन, तीन करोड़ सत्रह लाख रुपए की लागत से कोहलूगढ़ रूतातन सड़क पर सुकेती खड्ड पर बनने वाले पुल, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सात करोड़ चौरानवे लाख रुपए की लागत से छतरी गाड़ा गुसैन तपनाली सड़क की सुधार और स्तरोन्नयन कार्य की आधारशिला रखी। उन्होंने छह करोड़ नवासी लाख रुपए की लागत से छतरी में तैंतीस बटा बाईस केवी क्षमता के सब स्टेशन की आधारशिला भी रखी। श्री जयराम ठाकुर ने केलोधार के लिए 28 करोड़ रुपए की लागत से 14 विकासात्मक परियोजनाओं के लोकार्पण किए व आधारशिलाएं रखी। इस अवसर पर श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि वर्तमान राज्य सरकार प्रदेश के संतुलित व समग्र विकास, विशेषकर दुर्गम एवं दूरदराज क्षेत्रों के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि पूर्व सरकार के कार्यकाल में सराज विधानसभा क्षेत्र उपेक्षित रहा है। पूर्व सरकार ने केवल बड़े बड़े वायदे किए, परंतु धरातल पर कुछ नहीं किया। उन्होंने अधिकारियों को सभी परियोजनाओं का कार्य निर्धारित समय में पूर्ण करने के निर्देश दिए ताकि लोगों को इसका लाभ शीघ्र प्राप्त हो सके। मुख्यमंत्री ने कहा।
अगर ये स्थिति नहीं आज होती तो मालूम नहीं हिमाचल प्रदेश में आज विकास को गति देने की दृष्टि से किस प्रकार से हमारे जो चीजें हमने सोची थी, जो चीजें हमने प्लान करके रखी थी, जो प्रोजेक्ट्स हमने प्लान करके रखे थे, उन सारी चीजों के संदेश किस रूप में हिमाचल प्रदेश में होते हैं, वो सारी चीजों की हम अच्छी तरह से कल्पना कर सकते हैं। लेकिन फिर भी हमने धैर्य रखा है, संयम रखा है, सब्र रखा है कि ये दौर समाप्त हो जाएगा और आने वाले समय में इस बात को हम सुनिश्चित करेंगे कि जब हालात ठीक होंगे तो फिर गति पकड़े पकड़ करके विकास को जो है तेज गति से आगे बढ़ाने की हम कोशिश करेंगे। ये हम आपके बीच में कहना चाहते हैं। विभिन्न योजनाओं के माध्यम से आज हमने जो शिलान्यास और उद्घाटन के जो कार्यक्रम किए हैं, ये आप लोगों को समर्पित। आप काम करें, आगे बढ़ें, क्षेत्र विकास की राह पर आगे बढ़े। एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी सराज विधानसभा क्षेत्र के हम सब लोगों के ऊपर है और इस बात को आप समझते भी हैं और समझने के साथ साथ में जब जरूरत पड़ती है वहां अवसर पर आप सहयोग भी देते हैं, सारी चीजों को संभालते भी हैं।
शिमला ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र के एक प्रतिनिधि मंडल ने भाजपा नेता डॉक्टर प्रमोद शर्मा के नेतृत्व में आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर से भेंट की। प्रतिनिधि मंडल ने गत मंगलवार को शिमला ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र में विकासात्मक परियोजनाओं के लोकार्पण और शिलान्यास के लिए मुख्यमंत्री का आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर ग्राम पंचायत धमून के प्रधान श्री बलदेव राज ठाकुर ने पंचायत के लोगों की ओर से मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए इक्यावन हजार रुपए का चेक भी भेंट किया। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने पूर्व मंत्री श्री रघुराज के निधन पर शोक व्यक्त किया है। वे पचासी वर्ष के थे। वे उन्नीस सौ बयासी में पहली बार कसौली विधानसभा क्षेत्र से विधायक बने और पांच बार विधायक चुने गए। मुख्यमंत्री ने ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांति और शोक संतप्त परिजनों को इस अपूर्णीय क्षति को सहन करने की शक्ति प्रदान करने की प्रार्थना की।
और अब कोविड 19 महामारी के दृष्टिगत मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर का प्रदेशवासियों के नाम संदेश।
नमस्कार। कोरोना के इस संकट में आप सबका बहुत बड़ा बहुमूल्य सहयोग हमको प्राप्त हुआ है, लेकिन इन दिनों जिस प्रकार से मामलों में बढ़ोतरी हो रही है, हमको और भी सजग और सावधान होकर के काम करने की आवश्यकता है। मैं आपसे विनम्र निवेदन करना चाहूंगा कि संक्रमण को रोकने के लिए जो सावधानियां हमने बताई हैं उनका आप पालन करें। सबसे पहले तो मैं यही निवेदन करना चाहूंगा कि अनावश्यक रूप से हम भीड़ वाले इलाके में जाने से परहेज करें। कहीं भी किसी भी कार्यक्रम में, चाहे वो शादी है, चाहे वो धार्मिक आयोजन है, चाहे आपके परिवार में कोई कार्यक्रम है, 50 से अधिक संख्या किसी भी सूरत में वहां नहीं होनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति मास्क के बिना घर से बाहर ना निकले। अपने हाथ धोते रहें और सैनिटाइजर का भी इस्तेमाल करें। इसके अतिरिक्त दो गज की दूरी बहुत ही जरूरी, जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी के का आग्रह है, उसका भी हम पालन करें। हम ये चाहते हैं कि आप स्वस्थ रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे। हिमाचल प्रदेश को कोरोना मुक्त करने के लिए आप सबके सहयोग की बहुत आवश्यकता है। आप सबका सहयोग और समर्थन हमेशा हमको मिला है। इसी विश्वास के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज दो हजार नौ सौ सत्तासी लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से पाँच सौ छियानवे लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि 2341 लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक पांच लाख सत्तासी हजार छह सौ तीस लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से पांच लाख अठतीस हजार तीन सौ नब्बे सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल छियालीस हजार चार सौ नौ लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से अठतीस हजार चार सौ सैंतीस लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और सात हजार एक सौ अस्सी व्यक्ति उपचाराधीन हैं। हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।